Hello friends, welcome to my channel. Guys, आज की क्लास में हम करने वाले हैं स्मॉल सेंटेंस जो कि हर रोज़ यूज़ करते हैं हम अपनी लाइफ में, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि इनको हम English में कैसे बोलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वन है, तुमने ये कहाँ सुना। ऐसी सेंटेंस हम बोलते हैं ना कि तुमने ये कहाँ सुना, तो इसको हम English में कैसे बनाएंगे? Where did you hear that, where did you hear that. Next है, स्कूल की फ़ीस बढ़ती जा रही है। आजकल एडमिशन्स चल रही हैं तो फीस क्या है, बढ़ती जा रही है। तो हम कैसे बोलेंगे? School fees are increasing, school fees are increasing. ये क्या किया आपने? What have you done, what have you done. ये क्या किया आपने? नॉर्मली हम बच्चों को भी बोलते हैं और बड़ों को भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो English में बोलेंगे what have you done. Next है, चलो सीधे मुद्दे पर आते हैं, ठीक है। कैसे बनाएंगे? Let's get to the point, let's get to the point. Next है, अपनी सलाह अपने पास रखो, ठीक है। अपनी सलाह अपने पास रखो, कैसे बनाएंगे English में? Keep your advice to yourself, keep your advice to yourself, इस तरह से। नेक्स्ट है, तुम चलो मैं आता हूँ, तुम चलो मैं आता हूँ, कैसे बोलेंगे? You go I will come along, you go I will come along. Next है, क्या आप जा रहे हैं? Are you going, are you going. अपनी बात में वज़न रखो, अपनी बात में वज़न रखो, English में बनाएंगे make your opinion count, make your opinion count. Next है, मुझे आपकी बात अच्छी लगी, मुझे आपकी बात अच्छी लगी। I found your point interesting, I found your point interesting. Next है, अपनी नाम के स्पेलिंग बताओ, ठीक है। नॉर्मली हम बच्चों से भी पूछ लेते हैं कि अपनी नाम के स्पेलिंग आपको आते हैं तो बताओ, तो कैसे पूछेंगे? Spell your name please, spell your name please. Next है, इसमें मेरा क्या कसूर है। कई बार हम कोई काम कर लेते हैं, कोई गलती हो जाती है, तो हम पूछते हैं कि भाई इसमें मेरा क्या कसूर है। What is my fault in it, what is my fault in it. मुझे घबराहट हो रही है, मुझे घबराहट हो रही है, English में कैसे बनाएंगे? I am feeling anxiety, I am feeling anxiety. Next है, बाहर धूप है, बाहर धूप है। It's sunny outside, it's sunny outside. अपनी किताब निकालो, बच्चों को पढ़ाते टाइम हम बोलते हैं कि अपनी किताब निकालो, तो English में हम कैसे बोलेंगे?
Take out your book, take out your book. Pencil छील लो। Sharpen your pencil, sharpen your pencil. इसे ज़ोर ज़ोर से पढ़ो, ठीक है। तो बनाएंगे read this aloud, read this aloud. Aloud means ज़ोर ज़ोर से बोलना या पढ़ना, ठीक है। नेक्स्ट है मेरे सवालों का जवाब दो, मेरे सवालों का जवाब दो। Answer my questions, answer my questions. Next है क्या तुम्हारा कोई भाई है? कई बार हम पूछ लेते हैं किसी से, हाँ भाई तुम्हारे कोई बहन है या कोई भाई है, तो कैसे पूछेंगे? Do you have any brother, do you have any brother, या अगर कोई सिस्टर है या do you have any sister. मेरा कोई भाई बहन नहीं है, ठीक है। इसको बोलेंगे हम कैसे? I don't have any brothers and sisters, I don't have any brothers and sisters. Next है मैं इकलौती हूँ, ठीक है, जिसका कोई भाई बहन नहीं है और वो अकेला है, तो हम कैसे बोलेंगे कि मैं इकलौती हूँ या इकलौता हूँ? I am the only child, I am the only child. क्या आपके पास कार है? अगर हम किसी से पूछना चाहते हैं कि आपके पास कोई कार है, do you have a car, या साइकिल है, do you have a cycle, या मोटर बाइक है, do you have a motor bike. इस तरह से हम सेंटेंस को बनाएंगे। तो ये थे सेंटेंस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Stay blessed.